Radhe Radhe to all of you, welcome to Padh Le beta moka hai। मेरा नाम akash bajpai है और इससे पहले हमने क्या किया है कि आपके लिए ज़्यादातर हर एक, अ, जो मेजर सब्जेक्ट है उसके मास्टर वीडियो ला चुके हैं और ये आपके agronomy का है और इस सबको मर्ज करके आपके लिए कंबाइंड एग्रीकल्चर का वीडियो हम बना देंगे, जिससे कि क्या होगा कि आपको पूरी एग्रीकल्चर रिवीजन करनी है, पूरी सुंदर रिवीजन करनी है तो एक ही वीडियो में आपकी पूरी सुंदर रिवीजन हो जाएगी। ठीक है, टेंशन मत लो। जिनका भी एग्जाम लगा हुआ है कु-, कुछ दिनों बाद, है ना, नेशनल सीड कॉरपोरेशन का, उनके लिए वीडियो काफ़ी अच्छा होगा, इसको आप पूरा देख के जाइएगा। ठीक है, और जो बच्चे नहीं हमारे बच-, telegram group से जुड़े हैं वो जुड़ जाएं, वहाँ पर हम इंपॉर्टेंट पीडीएफ वगैरह सेंड करते रहते हैं, डेली क्विज भेजते हैं, है ना। व्हाट्सएप पे भी जीएस की क्विज होती है, नीचे डिस्क्रिप्शन में है लिंक, आराम से फॉलो कर लो। ठीक, telegram पे आराम से सर्च करना, Padh Le beta moka hai, वहाँ पे आ जाएगा ग्रुप हमारा, ज्वाइन कर लीजिएगा। और एक और बात, जिनको कोई समस्या हो वो आराम से akash bajpai Instagram पे सर्च करें, वहाँ पे कोई भी समस्या बिना किसी हेजिटेशन के पूछ सकते हैं। ये तो हो गई बेसिक जानकारी जो कि अनिवार्य थी। अब मेरी बात सुनो, देखो आज जो agronomy हम पढ़ेंगे ये आपकी रिवीजन क्लास है, पहले ही बता दिया जाता है। जो बच्चे बेसिक से पढ़ना चाहते हैं वो अभी मत पढ़ें, ठीक। जो बच्चे एक बार पढ़ चुके हैं, ठीक, या जिन्हें रिवीजन करना है सिर्फ, उनके लिए क्लास होगी, ठीक, लंबी क्लास होगी और सभी वीडियो जो है कोशिश करेंगे मर्ज कर दें। अच्छा देखो, agronomy, agronomy जो है ये कैसा वर्ड है? ये वर्ड आपका ग्रीक वर्ड है, दो शब्दों से मिलकर बना है, एग्रोस और नोमस। एग्रोस का मतलब होता है फील्ड और नोमस का मतलब होता है मैनेज, यानी फील्ड का मैनेजमेंट ही agronomy कहलाता है। भाई बात आपने सही कही, वही आगे लिखा हुआ है। अच्छा, जो पीट्रो डी क्रेसेंजी हैं उनको agronomy के कौन कहे जाते हैं? ये कहे जाते हैं जनक, एक तरीके से जो पापा है agronomy के वो पीट्रो डी क्रेसेंजी हैं, बारह सौ तीस तेरह सौ सात, ठीक, याद रखना इनका ये टाइम। अच्छा, इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था ओपस रोलियम कामोडारम। कौन सी पुस्तक थी? आपस रोलियम कामोडारम। आगे बढ़ जाओ, जेंथ्रोटुल के बारे में जान लो थोड़ा बहुत। सोलह सौ चौहत्तर से सत्रह सौ इकतालीस, सिक्सटीन सेवेंटी फोर से सेवनटीन फोर्टी वन एनो डोमिनी यानी एडी। इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी, इन्हें फादर ऑफ टिलेज भी बोलते हैं, ठीक। और इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी हॉर्स होइंग हस्बेंड्री, इनका आप याद रखना। फादर ऑफ बीड भी इनको बोलते हैं, ठीक। अच्छा, जीरो टिलेज की खोज इन्होंने की, ठीक, और फादर ऑफ बीड साइंस भी इन्हें ही बोलते हैं। एक और बात, आर्थर यंग, आर्थर यंग जो है इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी एनल्स ऑफ एग्रीकल्चर, ठीक, कौन सी? एनल्स ऑफ एग्रीकल्चर। आगे आ जाओ, <clears throat> true scientific, true scientific approach to farming was started अठारह सौ चालीस। अच्छा, जो फार्मिंग अप्रोच थी जस्टिन वॉन लिविंग ने दी थी अठारह सौ चालीस में। आगे आ जाओ, लीफ एरिया इंडेक्स भैया वाटसन ने दिया, ठीक, कहा है क्या दिया? लीफ एरिया इंडेक्स वाटसन ने दिया नाइनटीन फोर्टी एट में, ठीक। Total leaf area upon ground area को हम लोग लीफ एरिया इंडेक्स बोलते हैं। लैंड इक्विवेलेंट रेशियो जो है, इस ये क्या होता है? जो इंटरक्रॉप है, ठीक भाई, इंटरक्रॉप में क्या होता है, दो से दो से या दो या दो से अधिक क्रॉप लगाई जाती है, उसमें से जो एक अकेली क्रॉप है, ठीक, उसके रेशियो को बोलते हैं लैंड इक्विवेलेंट रेशियो। मतलब कि आपने गेहूँ धान मक्का, सॉरी गेहूँ धान गेहूँ गेहूँ और चना लगा दिया, ठीक, और उसके बटा मान लो गेहूँ या, या चना कर दो, यानी कोई एक क्रॉप जो है वो उसमें से रेशियो अगर निकालना तो आप, आपको हटा दो तो आपका रेशियो आ जाएगा, ठीक है। तो इंटरक्रॉप और आपकी ये जो आपकी सोल क्रॉप उसका रेशियो ही लैंड इक्विवेलेंट रेशियो कहलाता है। अच्छा भैया, तो लैंड इक्विवेलेंट रेशियो है एक से ज़्यादा होगा तो बेनिफिशियल, ठीक। अगर मान लो वन पॉइंट वन जीरो है तो दस परसेंट ज़्यादा ज़्यादा यील्ड हुई है, कम होगा तो दिक्कत में आ जाएगा। क्रॉपिंग इंटेंसिटी की बात करो, total cropping area upon net cultivated area into hundred, है ना। कितना आपने क्रॉपिंग एरिया, जितना आपके पास टोटल क्रॉपिंग एरिया है उसमें से कितने में फसल बोई है, ठीक, उसके अनुपात को ही क्रॉपिंग इंटेंसिटी बोलते हैं। इंडिया की कितनी है, 135 के आसपास है, ठीक, यूपी की 150 के आसपास है। आगे बढ़ो, क्रॉप रोटेशन क्या है, फसलों को हेर फेर करके बोना ही क्रॉप रोटेशन कहलाता है, ठीक। हम लोग के बेसिक नियम होते हैं उनको याद रखना, अच्छी से फर्टिलिटी मेंटेन करो, है ना, इरोजन को रोको, ठीक, हाई रूट के बाद छोटी रूट वाली पूरा तुम लोग जानते हो। क्रॉपिंग रोटेशन इंटेंसिटी कैसे निकालते हैं, number of crop in crop rotation, एक क्रॉप रोटेशन में कितनी क्रॉप लगाई हैं उसका जो बटा है यानी भाग है वो अपॉन जो है नंबर ऑफ ईयर, यानी एक साल में कितनी फसल लगा रहे हो, वो साल नीचे लिखो कितने साल की रोटेशन निकाल लो, इंटू हंड्रेड कर दो, दन्ने से निकल आएगा, ठीक। राइस पी है तो राइस पी दो क्रॉप हो गई, बटा जो है एक साल में होती है तो एक कर दो इंटू हंड्रेड कर दो, ठीक। तो आपका फट से जो है इसको दोनों को जो है क्या बोलते हैं दो सौ, ठीक, दो सौ बटा एक बराबर क्या हो जाएगा, दो सौ परसेंट हो जाएगा, फट से लिखा हुआ है देखो। हाँ, क्रॉपिंग सिस्टम क्या होता है, refer the cropping pattern used on farm and their interaction with farm resource. भाई साहब जो भी आपने क्रॉपिंग पैटर्न अपनाया है उसका जो फार्म के अंदर रिसोर्स है, ठीक, इंटरप्राइज है, ये जो टेक्नोलॉजी है उसका आपस में संबंध ही जो है क्रॉपिंग सिस्टम कहलाता है। सीधारण साधारण भाषा में जानो। आगे बढ़ो, हार्वेस्टिंग इंडेक्स क्या होता है, इकोनॉमिक यील्ड में से जो बायोलॉजिकल यील्ड जो है उसके रेशियो को ही हम लोग क्या बोलते हैं, हार्वेस्टिंग इंडेक्स बोलते हैं। कितना दाना प्राप्त हुआ और दाने की तुलना में जो है उसमें कितना दाना और भूसा दोनों था, उसे ही हार्वेस्टिंग इंडेक्स बोलते हैं। सीधी भाषा में जानो। आगे बढ़ो, हार्वेस्टिंग इंडेक्स जो है वो आपकी पर्टेनिंग कोफिशिएंट के बराबर होती है, ठीक। आगे बढ़ो, सी क्या लिखा है, कोफिशिएंट ऑफ इफेक्टिवनेस, ये क्या है, sink upon source into hundred. भैया सोर्स क्या होता है, सोर्स वो पार्ट है जहाँ पर जो है जो जनरली फोटोसिंथेसिस यानी भोजन का निर्माण जो करता है, ठीक, जैसे कि लीफ वगैरह, एक ऐसी है सोर्स है। सिंक का है जहाँ पे फोटोसिंथेसिस वाला मटेरियल इकट्ठा होता है, मतलब भोजन जहाँ इकट्ठा होता है सिंक कहलाता है। आगे बढ़ जाओ, ठीक। सोरगम सिकनेस क्या होती है, ठीक, कोई काम का नहीं। Unit two dry land agriculture, बस तीन डिफिनेशन जान लो। ड्राई फार्मिंग क्या होती है, जहाँ 750 मिलीमीटर से कम वर्षा होती है ड्राई फार्मिंग कहलाती है, ठीक। ड्राई लैंड फार्मिंग क्या होती है, 750 से 1150 मिलीमीटर के बीच वर्षा होती है, ड्राई लैंड फार्मिंग कहलाती है, ठीक। और रेनफेड क्या होती है, 1150 मिलीमीटर से अधिक वर्षा होती है, रेनफेड कहलाती है। आगे बढ़ो, रेनफॉल जो है ड्राई लैंड एग्रीकल्चर 800 से कम, रेनफॉल, रेनफेड में 800 से ज़्यादा, ठीक। मॉइस्चर अवेलेबिलिटी इंडेक्स सब पढ़ने वाली चीज़ें हैं। हाँ, ग्रोइंग सीजन याद रखो 200 से कम होता है और 200 से अधिक होता है, ठीक। आगे बढ़ो। हाँ, एग्रो क्लाइमेटिक रीजनल प्लानिंग भैया एक कब आई? 1998 में, जो प्लानिंग कमीशन 1988 में चल रहा था, कौन सा था? सातवां प्लान था, वही में एग्रो क्लाइमेटिक रीजनल प्लानिंग आई थी। एग्रो क्लाइमेटिक जोन जो है इंडिया में कितने हैं? 15 क्लाइमेटिक जोन है, और एन आर एफ और आई सी आर के अनुसार कितने हैं? 131 हैं, याद रखो। ट्रांस गंगेटिक प्लेन जो है ये कहाँ पे है? पंजाब, हरियाणा, यूनियन टेरिटरीज, दिल्ली में है। एग्रो इकोलॉजिकल जोन कितने हैं? ये भैया 21 है, 20 प्लस 1 21 है। आई सी आर के अनुसार एग्रो इकोलॉजिकल जोन है वो 8 है, ठीक। ड्राट भैया किसे कहते हैं? 75% से अगर कम वर्षा हो रही है तो ड्राट कहलाएगा, ठीक है। और 50% से भी कम हो रही है तो उसे क्या बोलेंगे? सीवियर ड्राट बोलेंगे, ठीक, याद रखना। मॉइस्चर अवेलेबिलिटी इंडेक्स क्या होता है? ठीक, ये क्या भैया है? जो वीकली मंथली जो वर्षा होती है, मतलब it is a ratio between rainfall, ठीक, at fifty percent probability level to potential evapotranspiration of the. अब देखो ये कह रहा है कि 50% जो वर्षा हुई है, ठीक, उस, उसकी तुलना में जो पोटेंशियल इवेपोट्रांसपायरेशन है, कितना उसमें ट्रांसपायरेशन हो गया, यानी बाष्पोत्सर्जन हो गया, उसके रेशियो को हम लोग क्या बोलते हैं? मॉइस्चर अवेलेबिलिटी इंडेक्स बोलते हैं, ठीक। रेनफॉल एट 50% प्रोबेबिलिटी, यानी रेनफॉल 50% इसकी, अ, वो है वर्षा होने के आसार हैं, उसमें जो है पोटेंशियल इवेपोट्रांसपायरेशन कितना हुआ है, वही सब जो है वही इसको मॉइस्चर अवेलेबिलिटी इंडेक्स बोलते हैं। टाइम कितना हुआ? अरे बहुत टाइम हो गया यार, 3:30 बज रहे हैं रात के। <clears throat> पता है क्या हुआ, हमारा बातें करने का मन कर रहा था यार, हमने मोबाइल उठाया, व्हाट्सएप खोला, व्हाट्सएप पे किताब पड़ी हुई थी सुंडा, हमने लाओ सुंडा जैसे बातें की जाए, और हम बातें करने लगे, लड़की उड़की ना समझना, आगे आ जाओ। इवेपो ट्रांसपायरेशन क्या है? इवेपो ट्रांसपायरेशन भैया क्या होता है? Soil moisture is the most limiting factor in dry land agriculture. Dry land agriculture में सबसे लिमिटिंग फैक्टर कौन सा है? पहली बात सॉइल मॉइस्चर है, और 60 से 70% जो है rainfall lost through the evaporation, और 60 से 70% जितनी वर्षा होती है वो इवेपो ट्रांसपायरेशन के द्वारा लॉस ही हो जाती है। अच्छा, इवेपो ट्रांसपायरेशन जो है from the soil surface and transfer from the plant surface. अच्छा, सॉइल सरफेस और प्लांट सरफेस से जो पानी का हानि होती है, जो पानी का लॉस होता है, उसे हम लोग इवेपो ट्रांसपायरेशन बोलते हैं, ठीक, यानी वेपर के फॉर्म में और तुम्हारे ट्रांसफर यानी बाष्पोत्सर्जन के फॉर्म में। आगे बढ़ो भैया, मल्चेस से इसको कम कर सकते हो आराम से, विंड ब्रेक वगैरह लगाओ तो कम होगा। एंटी ट्रांसपेरेंट क्या होता है? Material apply to plant surface, अच्छा ट्रांसपायरेशन को कम करने के लिए जो मटेरियल लगाते हैं उसे एंटी ट्रांसपेरेंट बोलते हैं, ठीक। ये भी फोटोसिंथेसिस को भी कम कर देते हैं कभी-कभी। अच्छा आगे देखो, ये चार तरीके के होते हैं, ये चारों तरीके इंपॉर्टेंट आपके लिए। स्टोमेटा क्लोजिंग टाइम एक में होते हैं, एक में फिल्म फार्मिंग होते हैं, एक में रिफ्लेक्टिंग टाइप होते हैं। तो भैया जो स्टोमेटा क्लोजिंग टाइप होते हैं, ठीक, ये क्या करते हैं, ये जो है वाटर के लॉस को बहुत कम कर देते हैं। क्या करते हैं भैया? वाटर के लॉस को कम कर देते हैं, जैसे कि phenyl mercuric acetate P M A at the rate one zero four. इसके अलावा एट्राजिन तो इंपॉर्टेंट है, ये एंटी ट्रांसपेरेंट है।
आगे बढ़ो, फिल्म फार्मिंग में आ जाओ। ये क्या करते हैं, ये बहुत पतली सी एक फिल्म फार्म कर देते हैं जिससे कि जो है वो आराम से बाष्पोत्सर्जन जो है ट्रांसपायरेशन नहीं हो पाता, ठीक है, यही होता है इवेपो ट्रांसपायरेशन। अच्छा, ये तो फिजिकल बैरियर की तरह काम करता है। इसमें क्या है, बस खाली केमिकल के नाम याद रखो, mobile leaf, hexagonal, silicon, oil, waxes. इसमें मोबाइल लीफ याद रखो, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक, फिल्म फार्मिंग होते हैं। आगे आ जाओ, ग्रोथ रिटार्डर में आ जाओ। ग्रोथ रिटार्डर में क्या करते हैं, ये क्या करते हैं, सूट की, सूट को छोटा कर देते हैं, ठीक, जिससे कि ज़्यादा ग्रोथ ना हो पाए, और रूट की ग्रोथ को बढ़ा देते हैं। अच्छा, ज़्यादा जानो कौन से हैं, ये क्या है, स्टोमेटा को बंद कर कर, बंद भी कर देते हैं, जैसे कि साइकोसिल। साइकोसिल क्या करते हैं, स्टोमेटा बंद कर देते हैं, ठीक। ग्रोथ रिटार्डर मतलब है कि इस ग्रोथ को कम करना। आगे आ जाओ, विंड ब्रेक और शेल्टर बेड क्या होते हैं, ठीक, ऐसे वे ऐसे वृक्ष लगाओ जो कि विंड की स्पीड को कम कर दें, विंड ब्रेक कहलाते हैं, ठीक। अच्छा, तो आगे बढ़ो, एग्रो फॉरेस्ट्री क्या है, ठीक, अच्छा कोई कितना कम कर दे, पाँच से दस टाइम और तीस से तीस टाइम तक कभी कभी लेवार्ड कम कर देते हैं। हाँ, एग्रो फॉरेस्ट्री क्या है, ठीक, एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री एक साथ एग्रो फॉरेस्ट्री कहलाती है, ठीक है। आगे बढ़ो, एग्रो सिल्वीकल्चर क्या है, एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री मतलब एग्रीकल्चर और पेड़ लगाओ तो क्या हो जाएगा, एग्री सिल्वीकल्चर, ठीक है, एग्रीकल्चर क्रॉप और फॉरेस्ट क्रॉप। सिल्वो पास्चरल सिस्टम क्या है, सिल्वीकल्चर यानी फॉरेस्ट क्रॉप और पास्चर मतलब कि फॉरेस्ट यानी कि आ, आ, तुम्हारे आ, क्या बोलते हैं उसे, फॉरेस्ट को क्या बोलते हैं हिंदी में, चारा, ठीक, तो क्या हो जाएगा सिल्वो पास्चर। एग्रो सिल्वो पास्चर क्या हो जाएगा, एग्रीकल्चर क्रॉप लगाओ, फॉरेस्ट लगाओ और तुम्हारा चारा लगाओ, तो एग्री एग्रो सिल्वो पास्चर हो जाएगा। एग्रो हॉर्टी ये सब भैया इंपॉर्टेंट चीज़ है, आराम से पढ़ रहे हैं ना, कहा है। एल सी सी क्या होता है, लैंड कैपेबिलिटी क्लासिफिकेशन, ठीक, on the basis of capacity of limiting limitation, तो लैंड और ज्योग्राफी, हाँ देखो उसकी कैपेसिटी के हिसाब से या उसकी लिमिटेशन के हिसाब से हम लोग लैंड को आठ भागों में बांटते हैं। शुरुआत के जो चार होते हैं वो भैया कैसे होते हैं, प्रोडक्टिव होते हैं, अंतिम के चार जो होते हैं वो नॉन प्रोडक्टिव होते हैं। अच्छा, वही सामने लिखा हुआ है, ठीक। अब देखो पहली क्रॉप क्या है, दूसरा क्रॉप या चीज को मान लीजिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, आगे बढ़ो। सॉइल कंजर्वेशन मेजर्स उस ऊपर कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो सॉइल कंजर्वेशन के लिए इकोनॉमिक मेजर जो है वो भैया स्लोप लगभग दो परसेंट तक इसमें होना चाहिए, ठीक, नहीं होगी ज़्यादा सीपर वगैरह नहीं होगा। अच्छा, कंटूर कल्टीवेशन क्या है, कंटूर कल्टीवेशन में लगभग छः परसेंट तक स्लोप होता है, इसमें लिखा नहीं है शायद कहीं, हाँ लिखा नहीं है। मल्चिंग क्या होती है, मल्चिंग ऊपर से आराम से क्या कभी धनिया उनिया बोए हो, है ना, ऊपर से हम लोग थोड़ी पाती वगैरह डाल देते हैं जिससे कि लॉस ना हो ज़्यादा और फ्रॉस्ट वगैरह में फिर भी दिक्कत ना हो, तो उसको हम लोग मल्चिंग बोलते हैं, यानी ऊपर कोई मल्च डाल देना, ठीक। मल्च मेरी मटेरियल, कोई भी मटेरियल वगैरह सॉइल सरफेस पर डाल दो जिससे कि दिक्कत ना हो। पॉलीथीन फिल्म वगैरह लोग कर देते हैं। स्ट्रिप क्रॉपिंग क्या होती है, strip cropping system of cropping which long and narrow strip of erosion, erosion की लंबी लंबी स्ट्रिप बन जाती हैं, ठीक, तो उसे हम लोग स्ट्रिप क्रॉपिंग बोलते हैं, ठीक, लाइन से बिल्कुल लाइन से लगाओ। मैकेनिकल मेजर्स क्या होते हैं, मैकेनिकल मेजर्स के लिए वहाँ पे अप्लाई होते हैं जहाँ पर स्लोप जो है दो परसेंट से अधिक होता है, इतना जानो। कंटूर बंडिंग में, कंटूर में छः परसेंट तक स्लोप होता है, ठीक। ग्रेडेड बंडिंग में कितना स्लोप होता है? ग्रेडेड बंडिंग में होता है दो से दस परसेंट तक। कितना होता है? दो से दस परसेंट तक होता है, ठीक। ये आपके इंडिया में यूज होते हैं ज़्यादातर, कंटूर और ग्रेडेड वाला। सब सॉइलिंग क्या है? तीस से साठ सेंटीमीटर या उसके नीचे की सॉइल सब सॉइलिंग कहलाती है। ब्रॉड बेड फर्रो मेथड जो है डीप और ब्लैक सॉइल में अपनाया जाता है। बेंच ट्रेंचिंग में कितना स्लोप? सोलह से तैंतीस, ठीक। जिंक ट्रेंचिंग में कितना स्लोप? तीन से दस, है ना। ग्रेडेड बंडिंग में कितना स्लोप? दो से दस, दो से दस ग्रेडेड में बंडिंग में। खाली कंटूर में छः परसेंट, है ना। मैकेनिकल में दो परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। बेंच ट्रेंचिंग में जो है सोलह से तैंतीस, है ना। ब्रॉड बेड फर्रो में कोई काम नहीं। जिंक में तीन से दस, बेंच ट्रेंचिंग में सोलह से तैंतीस, ये याद रखो, ठीक। वर्टिकल मल्चिंग क्या होती है? छोड़िए, काफ़ी गार्डन में करते हैं, याद रखो। क्लाइमेट क्या भैया, वेदर क्या होता है? ऐसी कंडीशन जो है एटमॉस्फेयर की, ठीक, एक समय में एक टाइम पर जो कंडीशन एटमॉस्फेयर को होती है उसे हम लोग वेदर बोलते हैं, ठीक। अच्छा, ये भैया एटमॉस्फेयर की अगर बात करें तो एटमॉस्फेयर क्या होता है? ये जो है एक कलरलेस, टेस्टलेस, ऑर्डरलेस मिक्सचर है गैस का, यानी भैया इसका कोई रंग नहीं होता, इसका कोई स्वाद नहीं होता, ठीक। और वाटर मिक्सचर है किसका? गैस का, जैसे हम लोग पूरे जो अर्थ के आसपास घुमा हुआ है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? एटमॉस्फेयर बोल देते हैं। ये भाई साहब सोलह सौ किलोमीटर तक है ऊपर तक, ठीक। और निन्यानवे परसेंट जो उसका है टोटल मास एटमॉस्फेयर का, वो नीचे से चालीस किलोमीटर तक ही फैला हुआ है, ठीक। भाई साहब इसका क्या मतलब है आगे देख लेना। एटमॉस्फेयर की अगर बात करें तो भाई साहब ट्रोपोस्फेयर आता है, स्ट्रेटोस्फेयर आता है, मीजोस्फेयर आता है, थर्मोस्फेयर आता है, एक्सोस्फेयर आता है, ठीक। थर्मो में चलाता है कभी कभी। ओ माय गॉड, ये क्या हो गया, रुको जरा स्टॉप करें। हाँ सही हो गया, वो ऊपर हो गया थोड़ा। अब देखो ट्रोपोस्फेयर की बात करें तो आठ से अठारह किलोमीटर तक होता है, ठीक। अच्छा एक और बात, ये भैया अर्थ का क्लाइमेट काफ़ी इससे प्रभावित होता है। अब पूरे एटमॉस्फेयर का पचासी परसेंट मास जो है इसमें ही है, ठीक। इसमें क्या होता है, बादल बनते हैं, वर्षा होती है, फॉग होता है, ये आपके ड्यू वगैरह यानी ओस वगैरह, ये सब भैया ट्रोपोस्फेयर में होती है, ठीक। स्ट्रेटोस्फेयर की बात करें तो आठ से अठारह किलोमीटर, ए भाई साहब गलत बात, ये क्या लिखा है, आठ से अठारह तो ये होता है, अच्छा वो पचास किलोमीटर लिखा है, सॉरी सॉरी आइए लिखा तो है यार, हाँ आठ से अठारह के बाद क्या पचास किलोमीटर तक रहता है, अठारह से पचास तक रहता है, ठीक। ये भैया बहुत गर्म लेयर होती है, याद रखना, वार्मेस्ट लेयर है, ठीक। और ओजोन लेयर इसी में पाई जाती है, बत्तीस किलोमीटर के आसपास पाई जाती है। मीजोस्फीयर जो है पचास से अस्सी किलोमीटर होता है, ये काफ़ी ठंडा होता है, ठीक। और ये ऊपर बढ़ते बढ़ते जो है क्या करता है, एल्टीट्यूड में चीज़ें कम होती, ठंडी होती चली जाती हैं। थर्मोस्फीयर जो है, इसकी थर्मोस्फीयर बाहरी लेयर होती है, हम एक्सोस्फीयर भी बोलते हैं, ये अस्सी से सोलह सौ किलोमीटर तक होता है, ठीक। अच्छा।
इसकी जो आउटर लेयर है उसे हम एक्सोस्फीयर बोलते हैं और लोअर लेयर को क्या बोलते हैं, आइनोस्फीयर बोलते हैं, ठीक। टेम्परेचर कम होता है एल्टीट्यूड के बढ़ने के साथ साथ। अच्छा भैया, गैस, इसमें देखो एटमॉस्फेयर में कौन कौन सी गैसें होती है, नाइट्रोजन 78.08 है, ऑक्सीजन 20.95 है, आर्गन 0.93 है, कार्बन डाइऑक्साइड 0.03 है, बिल्कुल सही। Composition of soil air, soil air का कंपोजिशन क्या होता है, nitrogen percentage in more less same as in atmosphere, oxygen level decrease कुछ काम का नहीं। हाँ, जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये लगभग 8 से 10 टाइम ज़्यादा होती है एटमॉस्फेयर के तुलना में, ठीक। एटमॉस्फेयर की तुलना में कार्बन डाइऑक्साइड सॉइल में 8 से 10 गुना ज़्यादा होती है, इतना जानो, दशमलव दो पाँच परसेंट। सोलर कंटेंट क्या है, ठीक, आगे बढ़ो यार, कोई काम करें। हाँ, सोलर का जो कांस्टेंट होता है वैल्यू कितनी होती है, one point nine four calorie centimetre square per minute होती है, जिस-, जिसकी अगर एसआई यूनिट बताएं तो तेरह तेरह सौ तिरपन बाट होती है, ठीक। अच्छा भैया, क्वांटा या फोटान से इसको नापते हैं। फोटोसिंथेसिस एक्टिव रेडिएशन की बात करें तो भैया फोटोसिंथेसिस एक्टिव रेडिएशन जो है ये आपकी ज़्यादातर कितने पॉइंट फोर से पॉइंट सेवन माइक्रोमीटर तक यूज की जाती है, माइक्रोन तक, है ना। अगर इसे चार सौ, चार सौ से सात सौ नैनोमीटर भी बोल सकते हैं। ये किससे नापते हैं, क्वांटम सेंसर से नापते हैं। और इसकी यूनिट जो होती है वो इंस्टन होती है या वाट पर मीटर स्क्वायर होती है। लक्स क्या है, लक्स जो है भैया ओल्डेस्ट यूनिट है किसकी, सोलर रेडिएशन को नापने की। अच्छा, किससे नापते हैं, स्पेक्ट्रोफोटोमीटर से नापते हैं। जो नैरो वेवलेंथ्स होती हैं इनको स्पेक्ट्रोफोटोमीटर से नापते हैं। लैप्स रेट क्या होता है, वर्टिकल टेम्परेचर डिक्रीज अथवा ग्रेडियंट एक्सप्रेस्ड। अच्छा, तो वर्टिकल टेम्परेचर गिरता है उसे हम लोग किससे एक्सप्रेस करते हैं, लैप्स रेट से करते हैं। और नॉर्मली जो लैप्स रेट होता है वो साढ़े छः डिग्री सेल्सियस होता है, या six point five degree Celsius per kilometre होता है। अब देखो भैया, जो एडिफेटिक लैप्स रेट क्या होती है, एडिफेटिक लैप्स रेट होती है वो आपकी the rate of which temperature change. हाँ देखो, बात यह है कि एडिफेटिक लैप्स रेट में दस डिग्री सेल्सियस तक बात कही जाती है, यानी इसका जो अगर बात करेंगे कितना टेम्परेचर बढ़ेगा, दस डिग्री टेम्परेचर तक बढ़ेगा किलोमीटर के हिसाब से। अच्छा, एल्बिडो क्या होता है, एल्बिडो की बात करें, जितना भैया तुम्हारा सूर्य का प्लाट, सूर्य की रोशनी आई और वो रिफ्लेक्ट होकर जितनी वापस चली जाएगी वही एल्बिडो कहलाएगा, वही हमने लिखा हुआ है। It is the ratio between incoming and outgoing radiation, ठीक। सबसे ज़्यादा किसमें होता है एल्बिडो, वो आपके बर्फ़ में होता है। सबसे कम किसमें होता है, चारकोल में होता है, ठीक। आगे आ जाओ, साइक्लोन क्या होता है, साइक्लोन में क्या होता है भैया, देखो बीच का टेम्परेचर खूब हो ही गया, ठीक, हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर से हवाएं चलेंगी, चक्कर घूमेगा, साइक्लोन कहलाएगा। देखो आज cyclone is रफली सर्कुलर लो प्रेशर एरिया, ठीक, हुज डायमीटर में भी हंड्रेड एंड थाउजेंड माइल। देखो भैया लो प्रेशर एरिया पे क्या होता है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ हवाएं चलती है खूब तेज़ी से, ठीक, जब तेज़ी से चलेंगी तो बीच का प्रेशर बहुत ज़्यादा लो हो जाएगा और मार गदाई जो है आ, क्या बोलते हैं उसे, तो हवाएँ आपस में घूमने लगेंगी और, और क्या बन जाएगा, साइक्लोन बन जाएगा, ठीक। टार्नेडो, टाइफून और हरिकेन जो भैया क्या है, साइक्लोन के एग्जाम्पल हैं। अच्छा, क्लाइमेट क्या होती है? क्लाइमेट जो है, क्लाइमेट is generally weather या समीशन ऑफ वेदर बोलते हैं, ठीक। या मतलब वेदर के पूरे समूह को क्या बोलते हैं, क्लाइमेट बोलते हैं, ठीक। क्लाइमेट चेंज ऐसे नहीं हो जाता, लगभग तीस साल का होना चाहिए उसमें कंडीशन। कई लोगों ने इसको डिवाइड भी किया है, ट्रोल की कुछ मान, ट्रोल को माना जाता है, ठीक, इन्होंने सही से डिवाइड किया है। इक्रीफेट जो है इन्हीं को अडॉप्ट किया है इक्रीफेट ने। थ्रोनबाइट ने क्या किया, पीईटी इंडेक्स जो है वो अपने थ्रोनबाइट ने दिया था, ठीक। प्रेसिपिटे प्रेसिपिटेशन ऑफ इफेक्टिवनेस ये क्या होता है, पी ए पानी इंटू हंड्रेड, कोई काम का नहीं है आपके। मॉइस्चर डिफिसिट इंडेक्स जो है P minus P E T upon P E T into hundred, ठीक। टाइप ऑफ क्लाइमेट की बात करेंगे तो सब ह्यूमिड में मॉइस्चर डिफिसिट इंडेक्स कितना होता है, तो मॉइस्चर डिफिसिट इंडेक्स जो है वो सब ह्यूमिड में होता है जीरो से तैंतीस दशमलव तीन, ठीक, जीरो से thirty three point three. Semi arid में कितना होता है, थर्टी थ्री पॉइंट थ्री से minus sixty six point six, ठीक। अब एरिड में कितना होता है, minus sixty six point six से ज़्यादा, ठीक। आगे बढ़ो, मॉइस्चर ह्यूमिडिटी क्या होती है, कोई काम का नहीं है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होती है, जितना वाटर वेपर जो है वो हवा में प्रेजेंट है उसकी तुलना में जो जितना वाटर वेपर आपको चाहिए मतलब सेचुरेशन के लिए, उनका ही रेशियो क्या कहलाता है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहलाती है, ठीक। इंटू हंड्रेड उसको कर देंगे। रिलेटिव ह्यूमिडिटी किससे नापते हैं, परसेंटेज से नापते हैं, ठीक। ये आपकी एग्रीकल्चर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी किससे नापते हैं, ग्राम पर मीटर स्क्वायर से नापते हैं। अब स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी किससे नापते हैं, ठीक, ये आपके जो है वाट में नापते हैं। अच्छा, रेन में जो ड्रॉप होती है उसका साइज कितना होता है, पॉइंट फाइव से पॉइंट सिक्स मिलीमीटर से आसपास होता है। ड्रिजल्स का कितना होता है, पॉइंट फाइव मिलीमीटर से कम होता है। स्नो का कितना होता है, ice crystal resulting from sublimation, जैसे सब्लिमेशन में यूज होते हैं, ड्यू वगैरह जब जान लो। आप देखो सेल्सियस कैसे निपटारा करेंगे जान लो, एफ माइनस बत्तीस पाँच बटा नौ, ठीक। फ़ारेनहाइट में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, सी नाइन नाइन नौ मतलब सेल्सियस नौ बटा पाँच इंटू प्लस बत्तीस। केल्विन के लिए क्या, क्या करेंगे, जीरो डिग्री होता है दो सौ तिहत्तर जोड़ देंगे। आगे आ जाओ, आगे आ जाओ। मैक्सिमम थर्मामीटर में क्या यूज करते हैं, ठीक, मैक्सिमम थर्मामीटर में जो यूज करते हैं वो आपके शायद अल्कोहल का यूज करते हैं ना, नहीं नहीं मरकरी का यूज करते हैं, ठीक। और मिनिमम में किसका यूज करते हैं, अल्कोहल का यूज करते हैं, ठीक। आगे आ जाओ। सॉइल थर्मोमीटर जो है इसमें भी मरकरी टेम्परेचर, मरकरी थर्मोमीटर का भी प्रयोग किया जाता है, ठीक। फिर हमने आ जाओ, कंटूर क्या होते हैं, लाइन ज्वाइनिंग इक्वल एलिवेशन, मतलब कई लाइंस होते हैं इक्वल एलिवेशन में, उनको हम क्या बोलते हैं, कंटूर बोलते हैं। आइसोप्लेट क्या होता है, line joining uniform value of any phenomena, ठीक। आइसो बार क्या होता है, ठीक, एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर प्रेशर की जो इक्वल फिनोमिना होती है आइसो बार कहलाती है। आइसो हेड क्या होती है, amount of equal rainfall, rainfall के हिसाब से है। बाथ, बाथ मतलब क्या है, वाटर टेबल, वाटर में नहाते हो आराम से बात करते हो। आइसो हेल्थ क्या है, सनशाइन हावर्स के लिए होती है, ठीक। आइसोफेन इंपॉर्टेंट नहीं है, सीजनल फिनोमिना है, पहले जितना याद रखो। आइसोथर्म क्या है, थर्म है तो इक्वल टेम्परेचर में हो जाएगा। आइसोटोप क्या है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स है। आइसोपिल्यूवियल का है, डेप्थ ऑफ रेनफॉल है। आइसोटेक क्या है, पूछी नहीं जाएगी, ठीक। आगे बढ़ो।
हाँ, इंस्ट्रूमेंट पे आ जाओ। अल्टीमीटर से हाइट नापते हैं, एंड्रॉयड बैरोमीटर से क्या नापते हैं? एटमॉस्फेरिक प्रेशर नापते हैं। एनमोमीटर से क्या नापते हैं? विंड स्पीड नापते हैं। क्रेस्कोग्राफ से क्या नापते हैं? ग्रोथ ऑफ प्लांट नापते हैं। डायमोमीटर से क्या नापते हैं? डायमोमीटर से जो है convert mechanical energy to electronic, सब जानते हो। कैम्बल स्ट्रोक से क्या नापते हैं? सनशाइन की ड्यूरेशन। ईसीजी से क्या नापते हैं? हार्ट का मूवमेंट। विंड वेन से क्या नापते हैं? विंड की डायरेक्शन। टेंसोमीटर से क्या नापते हैं? Soil moisture tension. गल्वेनोमीटर से क्या नापते हैं? Electronic current. पोरोमीटर से क्या नापते हैं? Stomatal behaviour. Hydrometer से क्या नापते हैं? Measures relative density of liquid. Relative density कैसे नापते हैं? हाइग्रोमीटर या साइक्रोमीटर से नापते हैं। मिल्क की कैसे नापते हैं? इलेक्ट्रोमीटर से नापते हैं। लाइसीमीटर से क्या नापते हैं? इवेपो ट्रांसपायरेशन या लीचिंग नापते हैं। मैनोमीटर से क्या नापते हैं? रूट प्रेशर नापते हैं। एरिया जो इरेगुलर फिगर जो है, एरिया जो है वो प्लानीमीटर से नापते हैं, ठीक। डायरेक्ट सोलर रेडिएशन किससे नापते हैं? पायरो हेलोमीटर से नापते हैं। टोटल इनकमिंग सोलर रेडिएशन किससे नापते हैं? पायरेनोमीटर से नापते हैं, याद रखना। पायरोहेलोमीटर से क्या नापते हैं? तो डायरेक्ट सोलर रेडिएशन है। और इनकमिंग सोलर रेडिएशन किससे नापते हैं? पायरेनोमीटर से नापते हैं। सॉइल की जो ग्रेविटी किससे नापते हैं? पिक्नोमीटर से नापते हैं। वाटर टेबल किससे नापते हैं? पीजोमीटर से नापते हैं। ट्रांसपेरेशन से किससे नापते हैं? पोटोमीटर से नापते हैं। सब आपको पता है। बढ़िया लौंडे, आगे बढ़ जाओ। मानसून क्या है? मानसून भैया एक, एक अरबी भाषा का शब्द है, ठीक। आगे आ जाओ। India situated in north east, हाँ सबसे ज़्यादा भैया भारत में नॉर्थ ईस्ट मानसून से वर्षा होती है, इतना जान लो। सॉरी, साउथ वेस्ट मानसून से वर्षा होती है, इतना जान लो, ठीक। अच्छा, अमाउंट ऑफ प्रेसिपिटेशन जो है इंडिया में कितना? ग्यारह सौ चौरानवे मिलीमीटर तक वर्षा होती है। वर्ल्ड में एक हज़ार मिलीमीटर तक होती है, ठीक। अच्छा, रेनफॉल की अगर बात करें चार सौ मिलियन हेक्टेयर तक वर्षा होती है। अच्छा, 2.5 मिलीमीटर ज़्यादा वर्षा होगी, रेनी डे कहलाएगा। साउथ वेस्ट मानसून सबसे अधिक वर्षा होती है, एक जून को आता है। कहाँ आता है? केरला में आता है, ठीक। इसकी स्पीड तीस को तीस किलोमीटर प्रति घंटा की होती है। हाँ, इसे हम लोग ग्रैंड पीरियड ऑफ रेनफॉल भी बोलते हैं। पचहत्तर परसेंट वर्षा इसी से होती है। साउथ वेस्ट मानसून दो ब्रांच में बढ़ जाता है, एक अरेबिक सी में, एक बे ऑफ बंगाल में। दिल्ली में जो चला जाता है वो अरेबिक सी वाला होता है, ठीक। अस्सी परसेंट वर्षा इसी से होती है। बे ऑफ बंगाल वाला जो है ये बीस परसेंट वर्षा होती है, यह आपकी होती है असम में। असम साइड में मेघालय जो है गारो खासी जयंतिया पहाड़ियों के कारण सबसे अधिक वर्षा वहीं पर होती है। आगे आ जाओ तो नॉर्थ ईस्ट मानसून जो है ये आंध्र प्रदेश तमिलनाडु में है। इसे रिटर्निंग हार्मोन भी, सॉरी मानसून बोलते हैं। लौटते टाइम वर्षा यही करता है। अच्छा, आर्टिफिशियल रेन मेकिंग के लिए क्या करो? क्लाउड सीडिंग की जाती है। अमोनियम क्लोराइड मतलब सॉरी अमोनियम है, सोडियम सिल्वर आयोडाइड, ये किसके लिए? ठंडे के लिए। और वार्म के लिए क्या करते हैं? सोडियम क्लोराइड यूज करते हैं, ठीक। वेदर फोरकास्टिंग तीन तरीके की, short range, medium range, long range. तीन जो तीन दिन के कम होती है वो शॉर्ट रेंज होती है, तीन से दस दिन की होती है वो मीडियम रेंज होती है, और लॉन्ग वाली जो है दस दिन से अधिक होती है। अच्छा, national centre for medium range weather forecasting कहाँ? दिल्ली में है। अच्छा, जो वेपराइजेशन की लेटेंट हीट होती है वो पाँच सौ अस्सी होती है। हीट ऑफ फ्यूजन कितनी होती है? अस्सी होती है। हाई ऑफ डेंसिटी वाटर कितनी होती है? चार degree Celsius. Water expand freezing नौ नौ परसेंट, यानी नौ, यानी अगर तुम बर्फ़ रखोगे, पानी रखोगे तो बर्फ़ जब बन जाएगा तो नौ परसेंट उसका आयतन बढ़ जाता है। अच्छा, सब्लिमेशन के लिए कितनी हीट? छः सौ बीस कैलोरी। अच्छा भैया, वाटर लॉगिंग क्या होती है? ठीक, जब सभी पोर्स जो है माइक्रो मैक्रो दोनों भर जाते हैं, ठीक, और उनमें हवा लेने की जगह नहीं बचती, तो भैया वाटर लॉगिंग कहलाती है। अच्छा, डीमेरिट क्या है इसमें, क्या है, ऑक्सीजन डिफ्यूजन रेशियो कम हो जाता है, ठीक, ई एच वगैरह सब कम हो जाता है। अच्छा, वेल एरेटेड सॉइल का ई एच कितना होना चाहिए, 400 से 700 मिली एम बी तक आसपास होना चाहिए। वाटर लॉक्ड सॉइल का कितना होता है, माइनस दो सौ पचास से तीन सौ तक होता है। डिनाइट्रिफिकेशन लॉस जो है वाटर लॉक में खूब होता है, इसलिए धान में खूब भैया डिनाइट्रिफिकेशन होता है। अच्छा, सब जो आपके वाटर लॉक वाला सॉइल है उसमें जो है कभी कभी अकोची डिजीज की वो देखी जाती है। राइस में लगता है हाइड्रोजन सल्फाइड से लगता है, ठीक। इरिगेशन शेड्यूलिंग की बात करेंगे, ट्रांसपायरेशन रेशियो लिखा है, सॉइल मॉइस्चर, हाँ मेज में मेज में कोई काम का नहीं हटा के। I W C P O को हम लोग जो है मॉइस्चर इंडेक्स या अप्रोच भी बोलते हैं, ठीक। फिर ये इंपॉर्टेंट है कि I W C P O की खोज पहली बार किसने की, परिहार ने की, और यह सबसे अधिक जो है वो किसका होता है, राइस का होता है, ठीक। वीट का कितना होता है, पॉइंट नाइन होता है, बाकी सबका पॉइंट नाइन है, ठीक। सबसे कम होता है सेफ्लावर का पॉइंट फोर, ठीक। आगे बढ़ो, इरीगेटेड एरिया सबसे शुगर केन का है, ठीक, फिर वीट का पचासी परसेंट, आगे बढ़े तो राइस का पचासी परसेंट है, पचासी है। एक क्यूसेक बराबर कितना होता है, अट्ठाईस दशमलव तीन लीटर होता है। एक क्यूमेक बराबर कितना होता है, एक हज़ार लीटर होता है। आगे जोड़ से चले जाओ, ठीक, पता लग जाएगा। एक एटमॉस्फेयर बराबर कितना होता है, एक हज़ार छत्तीस सेंटीमीटर ऑफ वाटर, यानी one zero three six centimetre of water. एक हेक्टेयर बराबर कितना होता है, टू पॉइंट फोर सेवन एकड़, और एक एकड़ बराबर कितना होता है, पॉइंट जीरो फोर जीरो फाइव, ठीक है। ये सब रटने वाली चीज़ नहीं है, आराम से याद हो जाएगी। प्लाविंग इन क्लासीफाइड, प्लाविंग को कैसे बांटते हो, सेलो वाला जो होता है पाँच से छः सेंटीमीटर तक, मीडियम वाली पंद्रह से बीस और डीप वाली पच्चीस से तीस सेंटीमीटर गहराई में, ठीक। वाटर फेड क्या होती है, एक नेचुरल यूनिट है लैंड की जिसमें रन ऑफ वाला वाटर जो है वो कलेक्ट होगा, ठीक भाई, गड्ढा टाइप का बना होगा तरीके समझो, और रन ऑफ वाला पानी जो आएगा वर्षा वाला वो वहाँ कलेक्ट हो जाएगा, उसको हम लोग वाटर सेट मैनेजमेंट बोलते हैं। इरीगेशन भैया क्या है, आर्टिफिशियल रूप से अगर जो भी सिंचाई, आर्टिफिशियल रूप से जो भी पानी आप पौधे को देते देते हो जिससे कि उसकी ग्रोथ अच्छी हो जाए, उसे हम लोग इरीगेशन बोलते हैं, ठीक। Irrigation, surface irrigation, flood irrigation, check basin irrigation. Surface भैया देखो यह इंडिया में खूब अप्लाई होती है पेल के। अच्छा, फ्लड इरीगेशन क्या है, अच्छा फ्लड इरीगेशन जो है धान वान में खूब यूज होती है, पानी ऊपर तक भर दो। चेक बेसिन इरीगेशन में क्या है, एक मेड़ बना दो, मेड़ के हिसाब से फिर छोटे छोटे मतलब क्यारी बनाओ, क्यारी के बाद भी पानी हो, जैसे ग्राउंड नट में करते हैं, वीट में करते हैं, पर्ल मिलेट में करते हैं, ठीक। रिंग बेसिन में क्या है, फ्रूट के मतलब फ्रूट वगैरह में अप्लाई की जाती है, पेड़ के चारों तरफ हम लोग रिंग बना देते हैं। बॉर्डर स्ट्रिप में क्या है, बॉर्डर बना देते हैं, ठीक। इसके लिए स्लोप होना चाहिए कितना, पॉइंट फाइव से वन परसेंट तक होना चाहिए। आगे बढ़ो, फर्रो मेथड में फर्रो बना देते हैं, उसमें फर्रो जो इन्फिल्ट्रेशन वगैरह खूब होता है। अच्छा, इन्फिल्ट्रेशन क्या होता है, इंटरिंग ऑफ वाटर। परकोलेशन क्या होता है, डाउनवर्ड मूवमेंट ऑफ वाटर, ठीक। सीपेज क्या होता है, हॉरिजॉन्टल मूवमेंट ऑफ वाटर, याद रखना ये सब चीज़ें। लीचिंग क्या होता है, downward movement of water with जो है न्यूट्रिएंट्स, लीचिंग कहलाता है। आगे बढ़ जाओ, अच्छा, जो इसमें स्लोप होना चाहिए फर्रो में पॉइंट टू से पॉइंट फाइव परसेंट तक होना चाहिए, ठीक, इतना याद रखना। कोरुगु, कोरुगु प्रोनाउंसिएशन नहीं पा रहा। कोरुगेशन क्या होता है, ठीक, छोटे छोटे फर्रो बनाए जाते हैं जिसके फिर सिंचाई की जाती है, उसे हम लोग कोरु-, कोरुगेशन बोलते हैं। ये वीट ग्राउंडनट दोनों में यूज होती है। फर्ज इरिगेशन क्या है, फर्ज इरिगेशन क्या है, ऑन ऑफ इरिगेशन है, आधा पानी तक पहुंच जाएगा या आधे से ज़्यादा पहुंच जाएगा, हम लोग दूसरे कूड़ में काट देंगे, तो ऑन ऑफ इरिगेशन कहलाती है, ठीक। इसकी इफिशियंसी भी खूब अच्छी होती है, लेकिन भैया तुम्हारे उससे कम होती है, ड्रिप इरिगेशन से कम होती है। कैब इरिगेशन क्या है, सरफेस इरिगेशन का ही मेथड है, ठीक। आगे आ जाओ। स्प्रिंकलर क्या है, स्प्रिंकलर जो है वो भैया खूब जो अंडुलेटिंग ज़मीन होती है वहाँ खूब प्रयोग की जाती है, उबड़ खाबड़ में है ना, खूब प्रयोग की जाती है अच्छे तरीके से। और इसमें जो है वो लगभग पच्चीस से पचास परसेंट पानी की बचत होती है। एक हज़ार लीटर पानी प्रति हेक्टेयर जो है, एक हज़ार लीटर पानी एक घंटे में गिरता है। स्प्रिंकलर का प्रेशर टू पॉइंट फाइव से फोर पॉइंट फाइव के जी तक होता है, याद रखना, ठीक, पर centimetre square. Water use efficiency कितनी होती है, साठ परसेंट होती है, ठीक। ड्रिप इरिगेशन की खोज इजराइल में हुई थी। इसकी जो वाटर यूज इफिशियंसी होती है, है ना, वो लगभग जो है पचास पंचानवे परसेंट तक होती है। इससे वाटर की जो बचत होती है पचास से सत्तर परसेंट होती है, ठीक। इसमें क्या होता है, इसमें जो प्रेशर है जो इसका वो two point five K G पर सेंटीमीटर स्क्वायर तक होता है, और जो इसमें पानी निकलता है वो एक से चार लीटर प्रति हेक्टेयर तक प्रति घंटे तक में निकलता है। टाइफोन सिस्टम जो ड्रिप इरिगेशन का मेथड है, ये आपके गन्ना में प्रयोग होता है। आगे आ जाओ, आगे जाओ जल निकास में। एरिका जब ज़्यादा पानी हो जाता है तो उसको निकालना ही जल निकास कहलाता है, ठीक, जिसमें कि जल निकास में ध्यान रखना होता है कि उसमें ज़्यादातर जो है सॉइल का लॉस ना हो। आप देखो जल निकास दो तरीके का होता है, यानी ड्रेनेज दो तरीके का होता है, सरफेस ड्रेनेज और सब सरफेस, ठीक, यानी ऊपर से और अंदर से। सब सरफेस क्या होता है, सिंपल और चीपेस्ट मेथड है, इंडिया में खूब अच्छे से यूज होता है, ठीक। ड्रेनेज ऑफ फ्लैट एरिया में क्या करते हैं, फ्लैट एरिया में जब ड्रेनेज आपको करना है तो उसमें दो परसेंट तक स्लोप होना चाहिए। ब्रॉड बेड फर्रो मेथड में क्या करते हैं, इसमें लगभग क्या करते हैं, इसमें स्लोप जो होना चाहिए point five point five percent तक होना चाहिए, ठीक, बाकी कोई इंपॉर्टेंट काम नहीं है। एक किसमें करते हैं, ग्राउंड में करते हैं। सब सरफेस ड्रेनेज की बात करेंगे, ठीक, ये रूट जोन के हिसाब से होता है। इसमें टाइल ड्रेनेज, मोल्ड ड्रेनेज और वर्टिकल ड्रेनेज आता है। ये जो टाइल ड्रेनेज है, इसी की बात जो है राहुल गांधी जी कर रहे थे, लोगों ने उनकी मौज ले ली। अच्छा, बड़े तो कभी कभी ज़्यादा पढ़ाई लिखाई वाली बात नहीं करनी चाहिए। मोल्ड ड्रेनेज जो है एक जो क्ले सॉइल में अच्छे से होता है। वर्टिकल ड्रेनेज जो है इसमें जो है कुएं टाइप के बना दिए जाते हैं। वाटर को मेजरमेंट करने के लिए कौन कौन से मेथड है, एक ओरिफिसस मेथड है, ठीक, वियर्स मेथड है, और आप, एक आपका जो है पार्सल फ्लूम है। वियर्स मेथड में कितना भैया फार्मूला होता है, क्यू बराबर zero point zero one three eight, ठीक। पार्सल फ्लूम क्या है, ये वियर और सबमर्ज ओरिफिस का एक को मिला के ही हम लोग जो मेथड निकालते हैं उसे पार्सल फ्लूम बोलते हैं, ठीक। आगे बढ़ाओ, मैट्रिक पोटेंशियल क्या होता है, कैपिलरी पोटेंशियल क्या होता है, सीपेज क्या होता है।
देखो इसमें सिर्फ कैपिलरी पोटेंशियल जान लो जहाँ इंपॉर्टेंट है। The energy with, with which water is held by soil is defined in term of capillary potential. अच्छा, ऐसी एनर्जी जो है जब जो आपके, अ, सॉइल में वाटर, वाटर जो है सॉइल में उसके द्वारा उस एनर्जी के द्वारा हेल्ड रहता है, उसे हम लोग कैपिलरी पोटेंशियल बोलते हैं। सीपेज क्या है? हॉरिजॉन्टल मूवमेंट, परकुलेशन बता ही चुके हैं, इन्फिल्ट्रेशन बता ही चुके हैं, इंटरिंग वाटर लीचिंग बता ही चुके हैं, ठीक। सैचुरेशन कैपेसिटी क्या होती है? व्हेन जब सभी पोर्स जो हैं वो आपके पानी से भर जाते हैं, ठीक, और जो सर जो आपकी वाटर की टेंशन है वो जीरो के आसपास पहुंच जाती है, तो उसे हम लोग सेचुरेशन कैपेसिटी बोलते हैं। अच्छा, फील्ड कैपेसिटी क्या है जान लो, वही चीज़ है। हाँ, फ-, जो सर जो फील्ड कैपेसिटी की जो रेंज होती है वो पॉइंट थ्री से पॉइंट थ्री थ्री, मतलब पॉइंट वन से पॉइंट थ्री थ्री के आसपास होती है, एक बटा तीन। परमानेंट विल्टिंग पॉइंट की खोज किसने की? ब्रिटिश ब्री सॉरी ब्रिगिज एंड संटाज ने की थी नाइनटीन ट्वेल्व में, सॉरी उन्नीस सौ बारह में की थी, ठीक है। इन्होंने क्या किया, किस पर प्रयोग किया था? इन्होंने सनफ्लावर को एक इंडिकेटर प्लांट की तरह प्रयोग किया था, ठीक। लो लिमिट, इसमें वाटर की लो लिमिट बहुत हो जाती है और पंद्रह बार के आसपास जो है इसमें मॉइस्चर टेंशन पहुंच जाता है। विल्टिंग कोफिशिएंट क्या होता है? तो percentage of moisture in root zone at the permanent wilting point. पर परमानेंट विल्टिंग पॉइंट में जो मॉइस्चर का परसेंटेज रहता है रूट जोन में, उसे हम लोग विल्टिंग कोफिशिएंट बोलते हैं। एक अवेलेबल वाटर है, अवेलेबल वाटर का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? वहमियर एंड हेंड्रिक्सन ने दिया था। किसने दिया था? वहमियर और हेंड्रिक्सन ने दिया था उन्नीस सौ इक्यासी में। अच्छा, एक मिनट रुको, हाँ सही है, हाँ, it is the portion of capillary water. अच्छा, जो अवेलेबल वाटर जो होता है, एक ये अगर इसकी बात करें तो ये कैपिल जो फील्ड कैपेसिटी और परमानेंट विल्टिंग पॉइंट के बीच कितना होता है? पॉइंट थ्री से पंद्रह बार तक। अल्टीमेट विल्टिंग पॉइंट, भाई साहब पूरा प्लांट मर गया तो अल्टीमेट विल्टिंग पॉइंट इसमें जो है फाट के ऊपर पहुंच जाता है। पीएच की खोज किसने की? पीएच मतलब पावर ऑफ हाइड्रोजन, खोज किसने की थी? एस पी एल सोरेनसन ने की। कब की? उन्नीस सौ नौ में की, ठीक। रेंज जीरो से चौदह होती है, सात से कम एसिडिक, सात से ज़्यादा न्यूट्रल, सात, सात न्यूट्रल, सात से अधिक बेसिक। अच्छा, पीएफ की खोज किसने की? स्कोफील्ड ने की उन्नीस सौ पैंतीस में, ठीक। ये जो है वाटर के लिए यूज होता है। अच्छा, बाकी ना जानो। फील्ड कैपेसिटी में पीएफ कितना होता है? टू पॉइंट फाइव थ्री के आसपास होता है। परमानेंट विल्टिंग पॉइंट के आसपास फोर पॉइंट वन एट के आसपास होता है, ठीक। बस दो ही जानो। हाइग्रोस-, हाइग्रोस्कोपिक भी जान लो फोर पॉइंट फाइव जीरो, ठीक। ये पूछा गया था तुम्हारे ये फील्ड कैपेसिटी वाला, ठीक। पीई की खोज किसने की? स्लाइन फाइल ने की, ठीक, S I L E N. अच्छा, टेंसियोमीटर क्या होता है? टेंसियोमीटर एरोमीटर बोलते हैं। ये क्या करता है? ये भैया क्या करता है? ये पहली बात तो क्ले सॉइल के लिए बिल्कुल सुटेबल नहीं है और सॉइल मॉइस्चर को नापता है, ठीक। आगे बढ़ाओ। Electronic resistant Voigt's method, electronic resistant को हम लोग वोयो वोयोइस बोलते हैं, ठीक है। देख लेना भाई आप, भाई प्रोनाउंसिएशन नहीं हो पाता हमसे कभी कभी, है ना। आप देखो प्रेशर मेंबर कोई काम का नहीं चीज़। ई टी इवेपो ट्रांसपायरेशन जानते हो, निन्यानवे परसेंट टोटल वाटर का अपटेक हो जाता है, ठीक, इतना जान लो। पोटेंशियल इवेपो ट्रांसपायरेशन की खोज किसने की या कॉन्सेप्ट किसने दिया? ये थॉर्नवाइट ने दिया उन्नीस सौ अड़तालीस में, ठीक। ये जो है लाइसीमीटर से नापते हैं हम लोग, पता है तुम लोगों को पहले से।
वाटर यूज इफिशियंसी क्या है जानते हो तुम लोग। क्रॉप वाटर इफिशियंसी, क्रॉप के द्वारा जो वाटर प्रयोग किया जाता है। फील्ड वाटर यूज फील्ड के द्वारा वाटर यूज किया जाता है। वाटर यूज इफिशियंसी सबसे अधिक किसकी होती है? फिंगर मिलेट की होती है। सबसे कम किसकी होती है? राइस की होती है। थर्टीन पॉइंट फोर किसकी होती है? फिंगर मिलेट की। वीट की ट्वेल्व पॉइंट सिक्स, ग्राउंडनट की नाइन पॉइंट टू, सोरगम की नाइन, पर मिलेट की और मेज की एट, राइस की थ्री पॉइंट सेवन। ठीक। क्यूरिंग किससे रिलेटेड है? टबेको टी से रिलेटेड है। स्ट्रिपिंग किससे है? जूट से है। निपिंग किससे है? ग्राम कॉटन से है। रैपिंग किससे? शुगर कैन से है। प्रॉपिंग बनाना से, ट्रेसिंग शुगर कैन से। कोकोनट में कितना तेल? साठ परसेंट। सीसमम में छियालीस से छियालीस से बावन, ग्राउंडनट में चवालीस परसेंट, कैस्टर में पैंतीस से अट्ठावन, सेफ्लावर में चौबीस से छत्तीस, रेपसीड मस्टर्ड में तैंतीस, सोयाबीन में बीस। ठीक। राइस में प्रोटीन छः से सात, वीट में ग्यारह से बारह, मेज में दस, सोरगम में दस से बारह, बाजरा में ग्यारह से बारह। प्रोटीन कंटेंट पल्स में कितना होता है? इक्की इक्या sorry twenty one point one percent होता है ग्राम में, मटर में ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, मूंग में ट्वेंटी फाइव, काउपी में ट्वेंटी थ्री पॉइंट फोर, ठीक, लेंटिल में ट्वेंटी फाइव, अरहर में ट्वेंटी वन से ट्वेंटी फाइव, उड़द में ट्वेंटी फोर। वेजिटेबल मीट किसे बोलते हैं? काउपी को बोलते हैं। सोयाबीन में कितना प्रोटीन होती है? बयालीस परसेंट, सेसमम में अठारह से बीस, सेफ्लावर में चालीस से पैंतालीस, ग्राउंडनट में छब्बीस और लिनसीड में छत्तीस। फैमिली सबकी आपको याद ही है। ग्रेमिनी में सीरियल्स, नेपियर ग्रास सब आती हैं। लेगुमिनेसी में सनहम पाता जाता है, बाकी ग्राउंडनट पल्सेस तो आती हैं। सोलेनेसी में चार आती हैं, ब्रिंजल, टमाटो, पटेटो, चिली, इसके अलावा टबेको भी है। क्रूसीफर्स में रेडिश वगैरह आते हैं सब। क्रूसी कुकरबिटेसी में जितने भी कालू तुम्हारे कद्दू बद्दू हैं सब आ जाते हैं। मालवेसी में कॉटन भिंडी आता है। एस्टेरिएसी में सनफ्लावर, सेफ्लावर, नाइजर आता है। चिनोपोडियसी में स्पाइनस शुगर बीट आता है। यूफोरबियासी में कैस्टर टेपियोका आता है। कॉर्न बुलबुलेसी में स्वीट पोटैटो आता है। अम्बलीफेरी में कोरिएंडर, क्यूमिन, कैरेट सब आपको याद भी होगा। एलियसी में ऑनियन गार्लिक और जिंजर बीएससी में जिंजर और टर्मरिक आता है। ठीक, अब यहाँ से आपका क्रॉप प्रोडक्शन स्टार्ट है। आपका अगले लेक्चर में जोड़ लेंगे तो आपका वो उसको वीडियो को मर्ज कर देंगे, ठीक है। और इसको सब्सक्राइब वगैरह कर दो। राधे राधे, बाय।